सीएम केसीआर की तबीयत खराब है। खबर है कि केसीआर जो इस समय दिल्ली में है, करीब तीन दिनों से थोड़े अस्वस्थ है। दिल्ली के तुगलक रोड स्थित अपने आवास पर उनका इलाज चल रहा है। डॉक्टरों को घर बुलाया गया है और केसीआर का इलाज चल रहा है। केसीआर के अगले दो या तीन दिन दिल्ली में रहने की संभावना है। इसी पृष्ठभूमि में केसीआर ने तेलंगाना के उच्चाधिकारियों को हस्तिना आने का आदेश दिया। इसके साथ ही CS, DGP, I and PR commissioner और अन्य उच्च अधिकारी तुरंत दिल्ली के लिए रवाना हो गए। खबर है कि केसीआर दिल्ली में अधिकारियों के साथ राज्य से जुड़े प्रशासनिक मुद्दों पर चर्चा कर सकते हैं। अग्रणी फार्मा कंपनी रोश ने अपने global analytics and technology centre of excellence का विस्तार किया है। इसने हैदराबाद में दूसरा डेटा एनालिटिक्स सेंटर स्थापित किया है। मंत्री केटीआर ने कहा है कि डेटा विज्ञान और उन्नत विश्लेषण से संबंधित क्षमताओं के विकास के लिए हैदराबाद में रणनीतिक निवेश किया जाएगा। इसके तहत रोश फार्मा के प्रबंध निदेशक और सीईओ वी सिम्पसन्स ने IT मंत्री केटीआर के साथ बैठक की। मंत्री केटीआर ने कहा है कि वैश्विक क्षमता केंद्रों की स्थापना के लिए रोश फार्मा हैदराबाद को चुनना राज्य के लिए गर्व की बात है। उन्होंने कहा है कि हैदराबाद में देश का सबसे अच्छा व्यावसायिक पारिस्थितिक तंत्र है, जहां अत्याधुनिक बुनियादी ढांचे के साथ सबसे प्रभावशाली पेशेवर उपलब्ध है। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार वैश्विक नवोन्मेष एवं क्षमता केंद्रों की स्थापना को उच्च प्राथमिकता दे रही है। सिम्पसन एमेनुअल ने कहा है कि गेट की स्थापना हैदराबाद में अभिनव डेटा संचालित समाधान प्रदान करने के उद्देश्य से की गई है, जो भारत में दूसरा है। नवीनतम विस्तार के हिस्से के रूप में उन्होंने इस साल के अंत तक 100 कर्मचारियों को नियुक्त करने और गेट का और विस्तार करने की योजना बनाई। गृह मंत्री महमूद अली ने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के क्षेत्र में विशेष सेवाएं देने वाले समाचार प्रस्तुतकर्ताओं को पुरस्कार प्रदान किया। इस संदर्भ में Pragya foundation, Pragya arts academy, Silwell corporation और केवीएल फाउंडेशन ने संयुक्त रूप में एसएम हुसैन को सेवा भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया। गृह मंत्री महमूद अली ने कहा है कि तेलंगाना राज्य बनने के बाद मुख्यमंत्री केसीआर के नेतृत्व में हर तरह से विकास हुआ है। उन्होंने कहा है कि वह शांति और सुरक्षा के मामले में देश में अग्रणी बन गया है और अधिकांश सीसीटीवी हमारे राज्य में है।
गृह मंत्री महमूद अली ने सराहना की है कि केसीआर एकमात्र ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो शादी मुबारक, रैतु बंधु, दलित बंधु और आसरा पेंशन जैसी नवीन योजनाओं के साथ लोगों का समर्थन कर रहे हैं। उन्होंने आशा व्यक्त की है कि भविष्य में तेलंगाना राज्य का और विकास होगा। तेलंगाना टीएनजीओएस यूनियन हैदराबाद के अध्यक्ष एस एम हुसैन मुजीब, जिन्होंने कई सेवा की है, उन्होंने सेवा भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बाद में प्रवीण पारिजात के समूह द्वारा गाए गए फिल्म गीत विशेष रूप से प्रभावशाली थे। भाजपा सांसद डॉक्टर लक्ष्मण ने कहा है कि उपचुनाव में टीआरएस द्वारा आठ साल से किए गए विकास और वादों का जिक्र किए बिना अन्य दलों को आलोचना करना रूटीन हो गया है। उन्होंने कहा है कि हमारे सामने गोकर्ण और गजकर्ण की शिक्षा नहीं चलेगी। सांसद लक्ष्मण ने आलोचना की है कि वे मतदाताओं को शराब, पैसा, प्रलोभन, धमकियों का लालच दे रहे हैं और कुछ नहीं। मंत्री और विधायक अभी आगे हैं। केसीआर और उनकी बेटी दिल्ली में है। उन्होंने शिकायत की है कि राज्य का पूरा प्रशासन दौरे पर चला गया है। लक्ष्मण ने नाराजगी जताई है कि एक भी सीट खोने का कोई रास्ता नहीं है और वे हार के डर से उनकी आलोचना कर रहे हैं। ईडी ने टीआरएस सांसद नामा नागेश्वर राव को झटका दिया। उनके परिवार के अस्सी दशमलव छियासठ करोड़ रुपए जब्त किए गए हैं। ईडी ने खुलासा किया है कि नामा नागेश्वर राव और नामा सत्तैया के नियंत्रण में छह कंपनियां हैं। ईडी ने जुबली हिल्स में मधुकन समूह मुख्यालय के साथ हैदराबाद, खम्मम और प्रकाशम जिलों में अट्ठाईस अचल संपत्तियों को कुर्क किया है। ईडी का आरोप है कि नामा नागेश्वर राव ने कर्ज लिया और रांची एक्सप्रेस हाईवे के नाम पर पैसा डाइवर्ट कर दिया। तीन सौ इकसठ दशमलव बानवे करोड़ सीधे डाइवर्ट किए गए हैं। इससे पहले ईडी ने कर्ज के नाम पर धोखाधड़ी के मामले में नामा की तिहत्तर दशमलव तैंतालीस करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क की थी। नामा नागेश्वर राव मधुकन संस्था के संस्थापक हैं। ब्रिटिश उप उच्चायुक्त गोरेथ विन ओवेन ने तेलंगाना सरकार द्वारा महिलाओं के कल्याण के लिए लागू की जा रही कल्याणकारी योजनाओं की प्रशंसा की। वह महिला आयोग की अध्यक्ष सुनीता लक्ष्मा रेड्डी से शिष्टाचार के तौर पर मिली। सुनीता लक्ष्मा रेड्डी ने ब्रिटिश उप उच्चायुक्त गोरेथ विन ओवेन को महिला आयोग के तत्वावधान में राज्य में चल रहे कार्यक्रमों के बारे में समझाया। सुनीता लक्ष्मा रेड्डी ने कहा है कि महिला आयोग के तत्वावधान में वे महिला कानूनों जैसे महिला सशक्तिकरण, लैंगिक भेदभाव, साइबर अपराध, कार्यस्थलों पर यौन उत्पीड़न, घरेलू हिंसा रोकथाम अधिनियम आदि के बारे में जागरूकता पैदा कर रही है। उन्होंने WhatsApp app, helpline, Facebook, Twitter और इंस्टाग्राम के जरिए महिला आयोग में आने वाली शिकायतों की जानकारी दी। गेरन विन ओवेन ने महिलाओं के लिए राज्य सरकार के प्रयासों की सराहना की।
कांग्रेस नेता अद्दंकी दयाकर ने उस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद से डॉक्टरेट की मानद उपाधि प्राप्त की। डॉक्टर चेन्नप्पा गौड़ के तहत अद्दंकी दयाकर ने तेलंगाना के सरकारी और निजी अस्पतालों में प्रबंधन प्रथाओं पर शोध जारी रखा। अद्दी दयाकर ने अस्पतालों में चल रहे प्रशासनिक मामलों को ही नहीं बल्कि अपने शोध में वास्तविक स्थिति को समझाया। इसके लिए अद्दनी दयाकर को पीएचडी पुरस्कार प्रदान किया गया। इसके लिए कांग्रेस नेताओं, मशहूर हस्तियों, परिवार वालों और दोस्तों ने उन्हें बधाई दी। पूर्व सांसद बुरा नरसैया गौड़ ने कहा है कि एक डॉक्टर के रूप में, एक कार्यकर्ता के रूप में, एक सांसद के रूप में उन्होंने तेलंगाना के निम्न वर्गों के विकास के लिए काम किया। बुराना नरसैया गौड़ ने कहा है कि वह बंडी संजय नड्डा और अमित शाह के आह्वान पर भाजपा में शामिल होने के लिए तैयार है। बुरा नरसैया गौड़ ने कहा है कि वह कल दिल्ली में केंद्रीय कार्यालय में राष्ट्रीय नेताओं की उपस्थिति में भाजपा में शामिल होंगे। टीआरएस में केसीआर से मुलाकात ने आंदोलन बदल दिया। नरसैया गौड़ ने कहा है कि उन्होंने दर्द से टीआरएस पार्टी से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने कहा है कि जब वह पूर्व में सांसद थे तो उन्होंने तेलंगाना के विकास के लिए विपक्षी सांसद के रूप में भाजपा से बात की और कई विकास निधि प्राप्त की। बुरा नरसैया गौड़ ने स्पष्ट किया है कि वह पार्टी में केवल इसीलिए शामिल हो रहे हैं क्योंकि उन्हें भाजपा की विचारधारा पसंद है, न कि पदों के लिए। छात्रों ने Seva Bharati health care skill development centre Bowenpally के तहत जनरल ड्यूटी असिस्टेंट कोर्स सफलतापूर्वक पूरा किया। कुक्कड़पल्ली में विवेकानंद व्यावसायिक शिक्षा केंद्र में छठे बेंच के छात्रों के लिए एक स्नातक समारोह आयोजित किया गया था। ग्लोबल डेटा के CEO Mike Denson, HR security printing और meeting corporation of India limited APMV Balaji मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। ग्लोबल डेटा के सीईओ माइक डेंसन ने कहा है कि हम युवाओं और महिलाओं को सशक्त बनाने में सेवा भारती के साथ काम करके खुश हैं। सेवा भारती कार्यक्रमों की सराहना की गई। HR security printing and meeting corporation of India limited AGMV Balaji ने सेवा भारती कर्मचारियों की प्रशंसा की जो युवाओं को शिक्षा, स्वास्थ्य और कौशल विकास में प्रशिक्षित कर रहे हैं। हैदराबाद के ओल्ड टाउन बहादुरपुरा पीएस इलाके में एक युवक ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। बहादुरपुरा मेन रोड स्थित इंडियन ऑयल पेट्रोल पंप पर एक युवक बाइक पर पेट्रोल भरने आया था। उन्होंने कहा है कि वह पेट्रोल से संबंधित यूपीआई कैश ट्रांसफर करेंगे। यूपीआई भुगतान काम नहीं करने और नकद भुगतान करने की बात को लेकर बैंक प्रबंधक युवाओं के बीच बहस हो गई। वह इस बात पर बहस में पड़ गया कि यूपीआई काम क्यों नहीं कर रहा है।
इसी क्रम में युवक ने फोन किया और दो अन्य युवक दोपहिए वाहन पर पेट्रोल पंप पर पहुंच गए। उनमें से एक युवक ने बंदूक निकालकर उसे धमकाया। तीन युवकों ने मिलकर पेट्रोल पंप पर तोड़फोड़ की, कैशियर पर हमला किया गया। इस क्रम में इफ्तिकार नाम का एक युवक घायल हो गया। इससे पेट्रोल पंप के कर्मचारियों ने उन पर हमला कर इफ्तिकार को पकड़ लिया। वहीं दो अन्य युवक वहां से फरार हो गए। घटना के बारे में पुलिस को जानकारी दी गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच कर रही है।